हेलो दोस्तों, मैं कुक विथ मीना आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर बीटरूट जूस, जो आपको पूरी बॉडी में फ़ायदा करेगा। का immunity system, heart, liver, weight lose में फ़ायदा करेगा। इसे आप हफ़्ते में दो बार बनाकर पी सकते हैं और ये आपको खून की कमी को पूरा करेगा। तो चलते हैं इसे हम बनाने के लिए। इस तरीके का गाजर का जूस टेस्टी लगता है तो आप इस तरीके से लाल वाली गाजर ले ले। हमने यहाँ पे एक नींबू ले लिया है, एक आंवला ले लिया है और एक छोटा टुकड़ा अदरक ले लिया है, एक संतरा ले लिया है। आप इसके जगह पे सेब या अनार भी ले सकते हैं और एक बड़ा साइज़ का चुकंदर ले लिया है। सबसे पहले हमें गाजर को धो लेना है। गाजर को अच्छी तरह से धो के ले लेना है। इसी के साथ बीटरूट भी धो लेंगे। इन सबको हम अच्छी तरह से धोकर ले लेंगे। यहाँ पे हम गाजर को छील के ले लेंगे। गाजर का तो पता ही होगा ये आँखों के लिए कितने फ़ायदेमंद है। इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। इसे हम इस तरीके से छील के काट लेंगे। गाजर को हमें बारीक काट के ले लेना है। इस तरीके से गाजर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर ले लेंगे। इसी तरह सारे गाजर को हम काट कर तैयार कर लेंगे। अब हम यहाँ पे बीटरूट को भी उसी तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। हमने यहाँ पे बीटरूट को भी काट लिया है, इसे भी हम मिक्सर जार में डाल देंगे। इसी में हम एक छोटा टुकड़ा अदरक काट के डालेंगे। अदरक का फ़ायदा तो पता ही होगा, ये खांसी जुकाम में और वेट लूज में भी फ़ायदा करती है। तो इसे आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के डालें। यहीं पे हम एक संतरा ले लेंगे। संतरा में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है, इसे भी हम छील के डाल देंगे। हमने यहाँ पे एक आंवला ले लिया है, इसे भी हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के डालेंगे। आंवला का फ़ायदा तो पता ही होगा, इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है। ये आँखों के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इसे भी डाल के आप जूस बना सकते हैं। इतने सारे वेजिटेबल में आप इसमें कम से कम एक लीटर पानी डाल दे तो इसमें आपको छः से सात गिलास जूस बनके तैयार हो जाएगी। इसे अब हम एकदम फाइन पीस लेंगे। हमने इसे इस तरीके से प्यूरी बना लिया है। इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लीजिएगा। इस तरीके से इसे हमें एकदम फाइन पेस्ट प्यूरी बना लेना है। यहाँ पे हम गलती क्या करते हैं, इसे हम कपड़े से छान कर ले लेते हैं। उस उससे ये होता है कि इसका सारा फाइबर निकल जाता है। हमें यहाँ पे एक साफ छन्नी ले लेना है और उसी से फिर इसे छान लेना है।
हमें यहाँ पे इस तरीके का छन्नी ले लिया है और इसे हमें इस तरीके से छान के ले लेना है। जूस को हमेशा इस तरीके से बड़ी छन्नी से छान के लेना चाहिए ताकि इसका फाइबर इसमें रह जाए। और कपड़े से जब आप छान के लेते हैं तो उसका सारा फाइबर ख़त्म हो जाता है, सिर्फ पानी पानी आपके शरीर में जाता है। और इस तरीके से छन्नी से छान कर आप इस तरीके से करके लेते हैं तो फिर आपके बॉडी में फाइबर भी जाता है तो वो ज़्यादा फ़ायदा करता है। हमने इसे इस तरीके से करके ले लिया है। अब जो इसका पल्प बच जाता है इसे आप पौधों में, गमले में डाल सकते हैं। इससे पौधा अच्छी तरह से ग्रो करती है। तो इसे हम साइड में रख देंगे। हमने नींबू का सारा बीज हटा लिया है। अब हम इसमें एक नींबू निचोड़ कर डाल देंगे। इसे पीसते समय आप ना डालें। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कूटा हुआ काली मिर्च डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें कूटा हुआ काली मिर्च भी डाल सकते हैं या जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए आधा छोटा चम्मच हम काला नमक लेंगे और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पे टेस्टी सा जूस तैयार कर लिया है। अब हम इसे ग्लास में डालेंगे। हमारा जूस बनके तैयार हो चुका है। इसे आप हफ्ते में दो बार ले सकते हैं। ये आपकी पूरी बॉडी को बहुत फ़ायदा करेगा और आपकी खून की कमी को भी पूरा करेगा। ये आपका हार्ट, लीवर और वेट लूज़ में भी फ़ायदा करेगा। तो आप इस तरीके से जूस बनाकर हफ्ते में दो बार ले सकते हैं। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, बाय बाय।